जाने कैसे होता है सापों का मिलन कैसे बनते हैं जोड़े आज मैं आपको बतांगी कि कैसे बनाते हैं साप अपना जोड़ा दोस्तो साप एक ऐसा जीव है जो सदियों से मनिश्चों के लिए सोदर्य का विशे रहा है इसके आबास भूज़न चलने का तरिका विस आधी के विशे में आसानी से जानकारी मिल जाती है लेकिन इसके समागम और सत्यती के बारे में बहुती कम लोग जानते हैं आज मैं आपको बताऊंगी समागम और सत्यती के बारे में कुछ मैतपूर बाते साप जैसे जीवों में जोड़ा बनाना और समागम करना एक नर और मादा साप के मिलन की घटना मात नहीं है बलकि यह एक आर्थिक जटिल मामला है जो कुछ निश्चित विधी विधानों पन निर्भर होकर सापों की जनसक्या संभावित निर्भर को अभिव्यक्त करता है परजन रिट्टू के दोरान नर्व साप अकसर अधिक शक्रियों होते हैं और मादा साप को ढूरते फिरते हैं मादा पर अपना हग जताने के दोरान कई बार नर्व सापों के बीच युद भी होता है कई बार ऐसे युदों में सापों की मौत भी हो जाती है प्रेजन काल के दोरा नर साप सतर्क और चिल्चिडे होते हैं अफसर के फून अपनी केचली उतार कर वैं संजीव और चुस्त बन जाते हैं दूसरी और मादा साप सांत और सो में वेवार का प्रदिशन करती है जब तक कि कोई नर साप उस तक ना पहुंच जाए साप की ये मिलन की किरिया देना अपने आप में एक आचरे चिंतित गटना है मिलन के समय नर और मादा साप को देखकर ऐसा लगता है मानो वे दो नई एक ही हो जैसे जैसे मादा चलती है वैसे ही नर उसका अनुसारण करता है और इस किरिया के दोरा नर और मादा साप धर्ती से कई फिट ऊपर भी उड़ जाते हैं आधिक तर साप वरसा रित्तु के लगवक दो मईने पहले समागम करते हैं परतिक परजाती के नर साप केवल अपने नसल की मादा साप के साथी जोड़ा बनाते हैं धामा और अजगर परजाती के सांप साल में एक बार तथा पूर्शा भेडिया सीता की लट परजाती के सांप साल में दो बार प्रिजन करते हैं नर और मादा सांपों में दुम के पास प्रिजन अंग होता है ये थी SM News जिपोर्ट